कृष्ण कनयालाल कीजै, सद गुरु भगवान कीजै वशुदेवं सुतंदेवं, कंसचाणूरमार्दनं, देवकी परमानंधं, तश्वै श्री गुरुवे नमा, अखंडानंद बोधाय, सिष्यसंताप हारिने, सचिदानंद रूपाय, तश्मै श्री गुरुवे नमा, व्यासाय विष्णुरुपाय, व्यासरुपाय वैष्णवे, नमो वै ब्रहम निदये, वासिष्ठाय नमो नम, नमो स्थुते व्यास, विषाल बुद्धे, फुल्लार विन्दायत पत्र नेत्र, ये नत्वया भारत तैल्य पूर्ण, प्रज्वालितो ज्यान मयः प्रदीप, प्रज्वालितो ज्यान मयः प्रदीप, नमो स्थ्वनन्ताय सहस्रमूर्थये, सहस्र पादा, क्षिशिरोरु बावे, सहस्र नामने, पुरुशाय साश्वते, सहस्र कोटी, युगधारिने नमा, सहस्र कोटी, युगधारिने नमा, स्री गणिशाय नमा, स्री शरश्वत्याई नमा, स्री गुरुभ्यो नमा, आम्नमो भगवते, वाशुदेवाय, नारद जी, विशाला पूरी माव्या छे, भागुत महत्म्यमा, त्यार्थी आगणवदिये, जीवन मा, ज्यां सुधी कोई लक्ष न थाए, त्यां सुधी पाप अटक्षे ने, जे लक्षने लक्षमा राख्तो नथी, तेना थी पाप ठाये छे, परन्तु जेलपोताना लक्षने लक्षमा राखे छे, तेना थी पाप ठाये ने, परन्तु मनुष्यने लक्षनी खबर नथी, अने काम करवानी जरूर छे, तेज एकर तो नथी, जगत मा पाप बव वधी गईूं तेथी धर्ती माता अन्न गड़ी गई चे अन्न विक्रय एपण पाप जी चे ग्ण्यान विक्रय पण पाप चे ग्ण्यान नो विक्रय न करो ब्राह्मन निश्काम भावथी जगत ने ग्ण्यान नू दान करे अन्य दान करता पन ज्ञान दान स्रेश्ट चे तेथी कायमनी सांति थाएचे आजे अन्य विक्राई ज्णान विक्राई थवालाग्या तेथी पवित्रता रैनती अने पाप वद्यूं चे मनुष्यनी भावना बगडी त्यार्थी जीवन बगडी नारत जी कहे छे के दुनिया मा मने क्यां सांति जोवा मावी ने फर्तो फर्तो हुँ वरंदावन मा पहुँच त्या जै में एक कवतुक जोई नूँच एक योगती स्त्री हती तेनी पासे बे व्रद्ध पुरुषों मुर्चा मा पड़ेला हता ते स्त्री है मने बोलावयों हेकल हुँ तेनी पासे गयों साधु पुरुष कोई स्त्री पासे न जाये पन मदद माटे तो जवुँ पड़े ते योगती स्त्री है मने कहयों के हे साधो एक क्षण उभारव बिजानु काम शाधे ए साधु शुवरन करता करता समयने किमती गणे ए साधु कोईनी एक क्षण पन बगालवी नही एटले एक क्षण पन उभारेवा कहयों मे कहयों देवी तमे कोण छो ते स्त्री है कहयों मारू नम भक्ती छे अग्यानने वैराग्य नामे मारा बे पुत्रों छे ते व्रद थाई गया छे मारू जन्मस्थान द्रवीड देश छे महान आचार्यों दक्षिन बारत मा प्रगट थया छे भगवान संक्रा चार्य जी भगवान रावानुजा चार्य भगवान माधवा चार्य भगवान वल्भा चार्य जी अबदा दक्षीन मा थायाँचे दक्षीन देश ए भक्तिनो देश चे करणा टकमा मने पोशन मलिऊ हुम मोती थाई आचार विचार जया सुद्ध होए त्या भक्तिने पुष्टी मलेचे विचार साथे आचार सुद्धी पन होवी जोईए करणातक मां आजे पन आचार सुद्धी जोवा मलेचे करणातक मां हजु आचार विचार वधारे जोवा मलेचे व्यास जिने करणातक प्रत्य पक्ष्पात नहतो पण जे साचु हतो तेनु वर्णन करियोचे महराष्ट्र मां कोई-कोई थेकाने मारु शनमान थेयू. महराष्ट्र मां पंडर्पूर जय वास्थड मां भक्ती जो अमले जीुए। अने गुज्रात्मां उज्यिर्ण थेई। गुज्रात्मां मारा बेपुत्रो साथे उँँ व्रध थेई। पैशाना दास प्रभुना दास थाई शक्ता न थी। गुजरात ने प्रधान पणे कंचन नो मोहलाग्यों चे। अने भक्ती तेथी छिन भीन थेई गई चे। भक्ती ना नव अंग चे तेने नवधा भक्ती कहेच। तेमा पहलू स्त्रवन केवड कथा साम्बडवाथी भक्ती पूर्ण थती नथी साम्बड़ू होए तेनू मनन करूँ। मनन जेतलू जीवनमा उतार्यों तेतलू साम्बड़ू गणाए। कथा साम्बडवाथी पाप बड़ेच। परंतु मनन करवाथी अने तेने जीवनमा उतार्वाथी मुक्ती मड़ेच। मनन न करवाथी स्रवन सफण थतू नथी। छिन भिन थई जायेचे। अवे किर्तन भक्ती रही नथी। किर्तन मा किर्तिनों अने कंचन नो लोब आव्यों त्यार्थी किर्तन भक्ती पन बगड़ी। दन नो लोब छूटे पन किर्तिनों मोह छूटों कठिन चे। किर्तिनों मोह ग्णानीने पन पजवेचे। जोके साचा ग्णानीने अपमान वालू लागेचे अने मान खराब लागेचे। कठा किर्तन मा अनायासे जगत भूलाई जायेचे। बाकी मनुष्य माणालाईने बेशेचे त्यारे तो तेने जगत यादावेचे। कठा मा बेशो त्यारे संसार व्यवहारना विचारों काधी नाखू। हुमारा स्रिक्रिष्णना चरण मा चूँ एवी भावना राखू। किर्तन भक्ती निश्काम होवी जोई। तुल्सी दास्तिये कईूँ छे के मारा सुख माटे हुँ कथा करूँ छू। बिजाने शुख मडे छे, तेनी मने खबर नथी, पन मारा मनने आनंद मडे छे, तेथी हुँ कथा करूँ छू। सर्वमा स्रिक्रिष्णनी भावना राखी सर्वने वंदन करू। वंदन करवा थी विरोधनो नास थाये छू। नर्सी मेताये वैश्णव भक्तनु लक्षण बतावियू छे, के वैश्णव तो सकल लोक मां सवने वंदे, वंदे ए वैश्णव, वंदन मागे ए वैश्णव नही। हूँ पणु मसे त्या सुधी भक्ती वद से नही। हूँ पणु एटले अभिमान, अभिमान थी वंदन भक्ती नो नास थाये छे। आज काल लोको देहनी बव पुजा करे छे। एटले ठाकोर्जीनी पुजा सेवा करवानों एने समय क्या थी मडे। देह पुजा वदी एटले देव सेवा गई। लोको यने प्रकार्ना साबु शोधी काड़्या चे। एज साबु घस्वा थी सरेर नो रंग शुदर्वानों नथी। पन भक्तिनो साबु लगाडों तो अंदर नो रंग शुदर्षे। एज साचो रंग शे। सरेर ने लोको शनगार्ता थया त्यार्थी अर्चन भक्ति गई। माटे जीवन सादू राखो। आवी रिते भक्तिना एक अंग नो विनास थयो एटले जीव इश्वर्थी विमुक थयो। ठाकोर जीथी विमुक थयो। बुद्धिनो अतिरेक थाए एटले भक्ति छिन बिन था। भक्तिना बे बाणको छे एक ग्ण्यान अने बिजो वैराग्य। ग्ण्यान अने वैराग्य साथे भक्तिनो आदर थाय। कड्यूग माँ ग्ण्यान अने वैराग्य विरुद्ध थाये छे एटले के वधता न थी। ग्ण्यान पुष्टक मा आपीने पूरायूं त्यार्थी ग्ण्यान गयूं। कड्यूग मा जगत मा अधर्म वद्यों छे तेथी ग्ण्यान ने वैराग्यने मूर्चा आवी छे तेथी भक्ती रडे छे। कड्यूग मा जग्ण्यान वैराग्यनी उपेक साथाये छे एटले ते व्रद थया छे। डारत जी कहे छे जग्ण्यान वैराग्य साथे वुम भक्तीन बढ़ावीश। वो भक्तीनों प्रचार करीश। अने प्रहेतनों कर्या पन काई वडिव ने। वेद वेदांगना पाराएन कर्या तो पन ग्ण्यान वैराग्यनी मूर्चा उत्री ने। वेदनी भाषा गूट चे। वेदनों अर्थ जल्दी समझातो नथी एटले वेदोना पाराएन कर्वाथी मूर्चा उत्री ने। आपनू रदय एवरंदावन चे। रदय वरंदावन मा कोई-कोई वखत उपनिशदना अने वेदना पार्थी ग्ण्यान वैराग्य जागे चे। पन ते मूर्चा मा पड़े चे ते वैराग्य टक्तून चे। सम्षान मा चित्ता बढ़ती जोई केटलाअकने वैराग्य आवे चे। संसार्ना विशयो भोग्वया पछी वैराग्य आवे चे। परन्तु ते वैराग्य औणे विवेक वगर्नी होवा थी कायम टक्ती नथी। संसार्ना विशयो भोग्वे अपची वैराग्य आवे छे पड़ ते टक्तू नथी विशय भोग्वे एटले तेना प्रत्य अरूची तो आवे छे परंतु वैराग्य अने विवेक वगर्न योवा थी ते कायम टक्ती नथी कड्युग मातो स्रिक्रिष्ण नी कथा स्रिक्रिष्ण ना किर्तन थीज ग्ण्यान वैराग्य जागरूत थायेचे ग्ण्यान वैराग्य नी मूर्चा उतरती नथी एकले नारद जी चिन्तामा पड़ी जायेचे त्यारे आकाश्वानी थाये छे के ज्ञान वैराग्यनी साथे भक्तिने पूष्ट करे एवों सत कर्म करो। नारद जी अनेक साधू संतों ने पूछे छे के ज्ञान वैराग्य साथे भक्तिने पूष्ट मडे एवों कोई उपाय बतावू। पन कोई निश्चित उपाय बतावी शक्या नहीं त्यारे नारद जी फरता फरता बद्रिका श्रम मा आव्याचे त्या तेमने सनत कुमारोंने जोयाचे शनकादी मुनियोंने जोयाचे उपर जनाव्या मुझब शनकादी रूशियो अने नारद जी नू मिलन थेयों छे नारद जी ए शनत कुमारोंने बधी वात कही शंबड़ावी नारद जी कहे जे देश मां हूँ जनम्यों ते देश न उपयोगी न थाओं तो मारू जीवन व्रथा आचे आप बतावो हूँ सुशत कर्व करो शनकादी मुन्यों कहे चे तमे देश ना दुखे दुखी चो तमारी अभावना दिव्य चे औरों के हित जो जीता है औरों के हित जो मरता है उसका हर आशूर आवायन प्रतेक कर्म ही गीता है शनकादी मुन्यों कहे चे तमे देश ना दुखे दुखी चो तमारी अभावना दिव्य चे मंगल मैं भक्तिनों प्रचार करवानी तमारी इच्छा चे तो अवे तमे भागवत ज्ञान यग्यनु पारायन करों तेनों प्रचार करों तेथी लोकोनु कल्यान थसी आ कथाना स्रवन थी ग्ण्यान ने वैराग्यनी जागरूती थसी बागवत नी कथा ग्ण्यान भक्ति अने वैराग्यने वधार नारी कथा चे माते तमे शर्व वेदोनों सार्शम आ भागवत ज्ञान यग्य करों भागवत कथा ब्रतनु पान करवा त्यां थी तेव बदा गंगा की नारी आव्या कारण गंगा एक ज्यान भूमी चे भूमी नी असर सुक्ष्मा रिते मन उपर थाये चे भोग भूमी ए भक्तिमा बाधक चे नारद जी शनत कुमारू साथे व्यासास्त्रम माव्या चे नारद जी आथ जोडीन बेठा चे त्या रूशी मुन्योपन भागुत कथा नुपन जे नोता आव्या ते एकना घरे भृगु रूशी जाये चे अने विनाय थी वंदन करी मानवीने कथा मले आवे चे शत कर्ममा बिजाने प्रेर्णा आपी प्रवरुत करे तेने पन पुन्य मले चे नारद जी आजे श्त्रोता थैने बेठा चे कथाना आरंभ मा जै जै कार थाये चे अने महामंत्र हरहे नमहनो उच्चार थाये चे बद्धी प्रवरुती छोडिने मनुष्य ध्यानमा बेशे चे त्यारे माया विग्न नाके चे अना दी काल थी मनुष्यनु माया साथ युद्ध थतूं आवियो थे जीव इस्वर पासे जाए ते मायाने गम्तू न थी मायानु एक श्war उप न थी इस्वर येम व्यापक छे तेम माया पन व्यापक छे जीवन इस्श्वर मिलनमा आ माया विग्न करे चे माया मननने चंचड बनावे छे, माया मनुष्यने समझावे छे, स्त्री वगेरे माज शुख छे आम कई मनुष्यने माया हरावे छे, मनुष्यनी हार थाये छे, मायानी जीत थाये छे कारण मनुष्य भगवान नो पालो पकड़तो नुठी कथा भजनमा इश्वर नो प्रेम्ठी जैजे कार करो मायानी आर्थाए अने मारी जीत थाए प्रभुनो जैजे कार करो तो तमारो पन जै थसे जीत थसे आ भाग्वती कथा अती दिव्याचे आ कथा जे प्रेम्ठी श्रवण करशे तेना कान द्वारा परमात्मा रदैमा आउशे नेत्र अने क्षोत्र ने जे पवित्र राखे छे तेना रदैमा परमात्मा आवे छे भगवान श्रिक्रिष्ण कान द्वारा आख द्वारा मन मा आवे छे वारम वार स्रिक्रिष्ण कथा साबडवाती स्रिक्रिष्ण रदैमा पधारे चे आखने कान ए भगवानने रदैमा दाखल करवाना देहना बेदरवाजा साधन चे माटे आख अने कान बउपवित्र राखो त्या स्रिक्रिष्ण ने पधरावो दरेक सतकर्मना आरंब मां सांति पाठ करवा मावे चे तेनो मंत्र चे के हे देव कानो वडे अमे बद्रवचनो सांबडिये आख अने कान पवित्र थाय पची सदकार्यनो आरंब थाये चे गोर माराज आखे काने पानिय अडारवानू कहे चे तेनू आज रहस्य चे अई पन नेत्र क्षोत्रने पवित्र कर्या पचीज कथानो आरंब थायो चे शुद्ध इंद्रियमाज परमात्मानो प्रकास थाये चे आथी इंद्रियोंने शुद्ध करो अने शुद्ध राखो काड बगड़ों नथी पण आपनु काड़ जी बगड़ियों शे आ भागवत ग्रंथ मां अडार हजार स्लोक शे अडार एकले एक वत्ता आठ बनाबर नव अडार नी संख्या आ नवनी संख्या अडार एकले एक वत्ता आठ बराबर नव अडार नी संख्या परिपूर्ण चे राम परिपूर्ण चे तेथी नवमीने दिवसे प्रगट थया चे क्रिष्ण नवमीय गोकुड आवया त्यारे नंद महत्सव करवामा आवे चे प्रामजीनी बार कड़ा अने स्त्रिक्रिष्ण नी शोर कड़ा एवय बेवमा बेद कर्शोने बागवत मा मुख्य कथा चे नंद महत्सवने तेना स्लोक पन अडार चे गिताजीमा कुल अध्याय पन अडार चे अने स्थित प्रग्यना लक्षणों ना स्लोको पन अडार चे बागवत ए नारायननू श्वरूप चे भगवान गोलोक पदार्या त्यारे पोतानू तेज आ ग्रंथमा पद्रावियू एम एकादस स्कंदमा लक्यू छे तेथी भागवत चे ते भगवाननी शाक्षाक सब्दमई मूर्ती चे उद्दव ये भगवानने पूछेलू चे के आपना स्वधाम गमन पछी आ प्रुत्य उपर अधर्म वद्शे त्यार दर्म कोने शर्ण जसे भगवान त्यार कहे छे के मारा भागवत नो आस्र लेशे येना गर्मा कड़ी आउशे नहीं भागवत भगवाननू नाम श्वरूप छे नाम श्वरूप थीज मन शुद्ध थाया पची श्वरूप शेवानू अधिकार मडे छे मन ना मेलने दूर करवानू शाधन ते आ भागवत शास्त्र छे आ कथा सामड़्या पची पाप चालू राक्षो तो यमना दूतो तरप्थी बेफटका वदारे पडशे मनुष्य पत्नी धन अने भोजन मा प्रेम करे छे पड़ प्रभुमा प्रेम करतो नथी ते थी ते दुखी छे रंगदास करीने एक सेठ हता ते एक वेश्याम अती आशत्त हता एक दिवस रंगदास अने ते वेश्या रंगनात ना मंदिर पासे थी जई रया हता श्रिमन रंगदासे वेश्याने माथे छत्त्री दरी रामानुजाचारे मंदिर माथी बाहार निकरता निकरता आद्रश्य जोयो रंगदास पर तेमने दया आवी एमने कईू रंगदास तमे आ वेश्या पर प्रेम करो छो ते जोईने मने आनंद थाये छे पन आस्तरी करता पन मारा रंगनात घणा सुन्दर छे। तमें एकवार जुओ तो खबर पड़े। आम कई तेमने रंगदास ने ठपड मारी संतनी ठपड केटला एक पुन्य कर्या होय त्यारे मडे छे। रंगदास ने समाधी लागी गई तेने रंगनात ना दर्शन थया। बस पची रंगदास एस त्री मा प्रेम करव भूली गया। मनुष्य बाला व्यस्थामा मा साथे प्रेम करेचे। जरा मोटो थता मित्रो उपर प्रेम करेचे। लगन थया एकले पत्नी साथे प्रेम करेचे। त्यार बाद पुत्र पर प्रेम करेचे। त्यार बाद परिशा पर प्रेम करेचे वगेरे। आम तेना प्रेम पात्र बदलता रहेचे, बदलाता रहेचे, माटे इश्वर ने प्रेमनु पात्र बनावो, जेथी प्रेमनु पात्र बदलवानो जल्दी प्रसंग जना आवे। आज का लोको भक्ति बव करेचे, परंतु भगवानने साधन मानेचे, अने संसारना सुखने साध्य मानेचे, तेथी भक्ति फडती नथी, भगवानने साध्य मानो संसारना सुखने नही, कथा कोई ने हसावा माटे नथी, कथा इश्वर ने राजी करवा माटेचे, श्रोतावना रदय मा जे शोक जागरूत करेचे ते शूक छे कथा सुद्ध रदय रडवा माटेचे मारा जीवन नो आटलो समय नकामो गयो वगेरे भाव रदय मा जागे तो आ कथा साम्बडी सार्थक छे कथा साम्बडी अपछी पन वैराग्य नावे पाप ना छूटे तो कथा साम्बडी सोकाम ने भावत नी कथा स्रवन थी दर्शन्थी पुजन्थी पाप नो नास्थाये चे श्रिमत भावत ना स्रवन मात्र थी शदगती मले चे द्रश्टांत वगर शिदांत मन मा ठस्तो नथे तेछी आत्मदेव ब्रामननों द्रश्टांत कई कथा स्रवननों मैमा समझावेच तुंग बद्रानदीना किनारे एक गाम हतो त्या आत्मदेव नामनों एक ब्रामन पोतानी पत्नी दुंदुली साथे रहेतो हतो आत्मदेव पवित्र अतो पन दुंदुली स्वभावनी क्रूर अती पारकी पंचात करवावाणी औने जगडावु अती आत्मदेव निह संतान तो संततिना अभावे ते खुब दुखी अतो तेथी तेने आत्म हत्या करवानू निष्चे करयो छे ते माटे ते नदीमा ते वनमा नदी कीनारे आवेओ तेने एक महात्मा मढ़ाँ छे आत्मदेव महात्मा पासे दुख रडवा लाग्यो के खावानू घणू छे पन खानारो कोई नथी एटले दुखी छे तेथी आत्म हत्या करवा अहीं आवेओ छे महात्मा है कईउ तारे पूत्र नथी एमा भगवान नी कृपा आचे छोकर न थाए तो समझवूं के ठाकोर जी ए मारा उपर मारा आथे बदुझ धन वापरवानू मारा नसीब मा लख्यों छे एकला माटे मने पूत्र आप्यो नथी तेथी इश्वर जे स्थिती मा राखे एमा आनंद मानवों एक वार एक नाथ जी महाराज विठल नाथ जीना मंदिरमा दर्शन करवा गया एक नाथ जी महाराज ने लायक पत्नी मडियती तेथी तेवो भगवान ना उपकार माने छे एक नाथ महाराज कहे छे के मने स्त्री संग नई पन सत्संग मडियो छे हे परमात्मा ए विठल नाथ तमे मारा उपर बव उपकार करयो छे तमे मने अनुकुड पत्नी आपी छे तेथी जहूं तमारू भजन करी शकूँछू थोड़ी वार पछी त्याथी तुकारा महराज दर्शन करवा आव्या छे तुकारा महराज ना पत्नी करकशा आता छता तुकारा महराज आस्त्री आप्वा बदल भगवान नो उपकार मानेचे कहेचे के तमें मैंने प्रती कुड़ पत्नी आपीचे एटले तमारों हुँ भजन करीचे कुँछे पत्नी शारी मड़ी हत तो तेनी पाछड दोड़त तमने भूली जा एक नाथनी महराज ने अनुकुड़ पत्नी मड़ी छे तेथी आणन्द छे अने तुकारा महराज ने प्रती कुड़ पत्नी मड़ी छे तो य आणन्द छे जारे नर्सी महताना कुटुम्बनो नास्त थयो छता मैता आये तेमा आनन्द मान्यों छे अने गायों छे भलू थयू भांगी जन्जार शुखे भजिशू श्री गोपा एकनी पत्नी अनुकूड छे बिजानी पत्नी प्रती कूड छे त्रिजानी पत्नी दूतो मरण थयू छे तो पण आत्रने बहात्माओ आनन्द माने छे वैश्णव तेनु नाम के जे प्रत्य परिष्थितिमा परमात्मानी कृपानों अनुभव करे अने मनने सांत राखे माता पिताने पुत्र माते बउचिन्ता होयेचे पन पुत्रेशना पछी अनेक वासनाओ आवेचे पुत्रेशना पछी वितेशना अने पछी लोकेशना दागेचे आत्मदेवे कहिँ महराज मने पुत्र आपो पुत्र विना पितानी शद गती नथे कृष्ण कनया लाल कीजे, सत्य सनातन धर्म कीजे, अरे राम, अरे राम, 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 अरे अरे, अरे क्रेष्ण, अरे क्रेष्ण, अरे क्रेष्ण, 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 क्रे Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, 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 Hare